है तो है डोस्तों कैसे आप लोग आयोब तिरफ लोग अच्छे होंगे आज हम यहां की बुवाई में अपने खेतों में गाउमें हैं तो अभी हम लोगा खेत हैं तो यहां बुवाई चल रही है और परड़िंस पापा और अजीत खेत प्रें तो यह ट्रैक्टर है छोटी लालका और यह लोग हैंगी हैंगा रहें इनके खेतों की बुवाई हो चुकी है और बेज वह गारा सब डाल दिया एक खेत हम लोगा यह पूरा हो रहा है अब है अब यह बाकी है प्रेयर स्कूल के पीछे वाला पूरा खेत बाकी है हुआ हुआ है और इस खेत में अभी हैंगाना शुरू हो गया है इसके बाद बाद बेज हेगरा डालेंगे और पर डालेक्टर से जटाई हो जाएगे इसके बाद शिरूब हुआ है तो गाओं की खेती बहुत ही मजा आ रहा है यहां पर है अगया के आ चुके हैं और अभी यह देखिया दोनों खेदों की हैंगाई खतम हो गई है जो बड़े बड़े डेले थे उस सारे चकना शूर हो चुके हैं तो अभी इस लास्ट वाले खेत का हैंगाई चल रहा है अभी कुछ दिर के बाद अभी यह भी साही हो जाएगा सिर्फ यहां फेसे पांच मेट और उसके बाद हम लोग बेच वगरे डालके खाद वगरे डालके और साइड साइड में सरसो का दोपन करेंगे आधर गंटे के अंदर में सारा खेत हम लो हो जाएगा कि यह है वह लाश्ट हो लाकित आप लोग दिखाए मैंने यह खेती करने का बहुत ही नायाप तरीका कि वह गयों का वीज है और खादर है उन जो इस खेत में हुआ ही करने के लिए हम कि गाउं का स्कूल है उसकूल के बगल में है आप लोग उसे मिलते हैं कुछ देर बात अजीत कुमार यहां पर खादर छीड़ते हुए आप देख सकते हैं को साफ साफ जून करके दिखा दो इधर गिर्मू का बीच भी शिर्काओ करते हुए अधर बीच जोना एक लोग यहां पर है कट्टा ले जाते हुए पड़ा ही मनमुहंग गाउं चक्योगा गाउं के चारोतर रास्ता और साथ में प्रिंच कुमार भी यहां पर आए हुए हैं प्रिंच कुमार अधर जोड़ा गाउं पापा भी यहां पर पिछका चिर्काओ करते हुए हमको दो आता नहीं एंद छोड़ दिए तो डिजल खतम हो गया था डिजल डालते हुए प्रिंच कुमार डिजल आके डिजल डार रहे हैं टेक्टर में डिजल अभी यहां पर नहीं खतम हो गया था बहुत भारी है और भाई पचास लेटर है भाई कितने ट्रे टंकी है भाई है जोड़ा ही जोड़ा है झाल गपच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्प्च्च्ब से लिए लाई जोड़ाई है कितने ट्रे जोड़ा है झाल झाल झाल